नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आखिरकार अपनी तमाम ग्लैमर वाली यात्रा से वापस भारत आ गए हैं। अमेरिका और मिस्र की यात्रा की अनगिनत फोटो वीडियो आप तक पहुँचे ही होंगे और खास तौर से यह वीडियो जो उनके भक्तगण प्रसारित कर रहे हैं, जिसमें प्रिय न्यूज एंकर भी शामिल हैं, जिसमें बताने की कोशिश हो रही है कि वे किस तरह से दुनिया के बॉस हो गए हैं। और देखिए, देश में आने के बाद उन्हें याद आई मणिपुर की। मणिपुर को लेकर एक अहम बैठक उन्होंने की, जिसमें तमाम कैबिनेट मंत्री, गृह मंत्री शामिल हुए। देखिए, ये वही मणिपुर है जो 3 मई यानी इक्यावन, बावन, तिरपन दिनों से जल रहा है, जहाँ पर डबल इंजन की सरकार है और उसके बारे में अभी तक जब तक हम बात कर रहे हैं तब तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक शब्द नहीं कहा और देश से लेकर दुनिया में, यहाँ तक कि अमेरिका में भी जहाँ वे पहुँचे थे वहाँ पर भी कुकी नागरिकों ने मांग की थी कि देश के प्रधानमंत्री इस पर अपनी चुप्पी तोड़ें। आखिर ऐसा क्या खास है मणिपुर में जिसपे प्रधानमंत्री को मजबूर होकर इतने दिनों तक अपना मुँह सिलकर रहना पड़ा? आइए जानते हैं मणिपुर को। तो देखिए, बात मणिपुर की हो रही है और यह वीडियो जो अभी आपने देखा, यह किस तरह से प्रचारित प्रसारित करके बताया जा रहा है कि मोदी जी का जलवा पूरे देश नहीं पूरी दुनिया पर है। लेकिन इसी क्रम में जो बहुत ज़रूरी सवाल हैं जो मणिपुर से उठ रहे हैं, इन पर बात करनी बहुत ज़रूरी है और इन पर हमने बात करने की कोशिश की न्यूज़ क्लिक के जो संवाददाता वहां गए हुए हैं उनसे, और जानने की कोशिश की कि आखिर क्या वजह है कि जिस मुख्यमंत्री के खिलाफ इतनी नाराजगी है, जिसको लेकर तमाम दल, चाहे मैती हो या कुकी हो या नागा हो, सारे के सारे लोग एक स्वर में बोल रहे हैं कि यह हमें मुख्यमंत्री के तौर पर बर्दाश्त नहीं है। आखिर क्यों उसी पर दांव चल रही है मोदी सरकार? क्या ऐसा खास है और इसके पीछे का जो छुपा हुआ एजेंडा है जिसे लेकर अब बहुत चर्चा हो रही है, खबरें आ रही हैं, वह क्या है? आइए जानते हैं अपने संवाददाता से।
पचास दिन से ज्यादा हो गए हैं कि इंटरनेट यहाँ पे बंद है, right, which according to the Supreme Court uh, directions, Anuradha Bhasin case, etc., etc., uh, is a violation of the fundamental rights of close to 4 million people. तो गवर्नमेंट दोनों तरफा खेल रही है इसमें। एक एक तरफ तो कहने की कोशिश कर रही है कि सिचुएशन बिल्कुल नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है, एंड uh, इम्फाल के कई पार्ट्स में अगर आप आएंगे तो लगेगा कि ऐसा ही है, बट uh, जो uh, फिलहाल जो सिचुएशन है, दो साइड जो दो साइड जो फैक्शंस जिनके बीच लड़ाई है, मैतेई और कुकी, uh, उनके बीच कोई लेना देना इस वक्त नहीं है, कोई बातचीत नहीं है, कोई आना जाना नहीं है, फिजिक फिजिकल पॉलिटिकल हर लेवल पे सेपरेशन है। इनफैक्ट हम जैसे कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट गए थे, वहां पे uh, जो थोड़ा सा एक बफर जोन बनाया है दोनों तरफ, एक तरफ मैतेई लोगों ने रोड पे ऑब्स्ट्रक्शंस, बैरिकेड्स लगाए हैं, औरतें वहां पे पहरा दे रही है, गाड़ियों का चेकिंग वगैरह हो रहा है। दूसरी तरफ Kukis are doing the same thing and बड़े बड़े वहां पे बोर्ड्स लगे हुए हैं, boycott Meitei products for example. तो तो हर हर लेवल पे ये जो स्टेट है ये इस वक्त डिवाइडेड है। और और इंटरेस्टिंग बात ये एक और है कि एक दो चीजें हैं जिसपे यूनिटी है अक्रॉस ऑल साइड्स। एक तो इंटरनेट वाला इशू है, इस पे सब लोग ए, एक तरफ पे हैं। दूसरा है ये जो बीरेन एन बीरेन सिंह की सरकार है, इस पे जो कॉन्फिडेंस लेवल्स हैं वो किसी में भी नहीं है। अगर आप पिछले कुछ दिनों के न्यूज रिपोर्ट्स वगैरह देखेंगे तो नौ एमएलए हैं जो बीजेपी एमएलए हैं, उन्होंने कैटेगोरिकली ये कहा है कि this government has failed at every level.
हालांकि देश के गृह मंत्री, उन्होंने जो ऑल पार्टी मीटिंग की उसमें भी बताने की कोशिश की कि स्थिति इतनी खराब नहीं है, स्थिति नियंत्रण में आ रही है, लेकिन लगातार वहां से जो खबरें हैं, जो रिपोर्ट्स हैं, देश की राजधानी दिल्ली में जो लोग मौजूद हैं वे लगातार बता रहे हैं कि स्थितियां विस्फोटक हैं और मौजूदा सरकार पर रत्ती भर भी भरोसा नहीं है, विश्वास कहीं नहीं है और ऐसे में मोदी सरकार के पास फिलहाल कोई रास्ता नहीं है, कोई मीडिएटर नहीं है, कोई बड़ा चेहरा और नाम नहीं है जो दोनों दलों को या दोनों जो पक्ष हैं उनको बैठा सके और बात करा सके। अब आइए देखिए, ये है हमारे देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन। इन्होंने भी जब अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ओबामा को निशाना बनाया और उसी ब्रिगेड में वे शामिल हो गईं जिसमें असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा थे, तब लगता है कि जरा सी आलोचना, एक सवाल जो विदेश की धरती पर पूछा गया वो कितना नागवार गुजरता है। निर्मला सीतारमन, जिनके पास काम है देश के वित्त को संभालने का, लेकिन वो इंटरनेशनल अफेयर में हस्तक्षेप करते हुए सीधे-सीधे बताती हैं कि जिस समय बराक ओबामा राष्ट्रपति थे अमेरिका के, उस समय छह मुस्लिम देशों पर हमला किया गया था, छब्बीस हजार से अधिक बम बरसाए गए थे। लेकिन निर्मला जी, आप भूल गई कि आप जिस काल के बारे में बात कर रही हैं, जब वहां पर बराक ओबामा राष्ट्रपति थे, उस समय उनके उपराष्ट्रपति यही शख्स थे, यानी जो बाइडन। और इन दोनों ने मिलकर यह सारी की सारी कारगुजारी की जिसको आप आज कोट कर रही हैं। लेकिन सवाल एक बहुत सीधा सा है कि अगर बराक ओबामा ने सीएनएन को दिए इंटरव्यू में सीधे सीधे कहा कि जो बाइडन को पूछना चाहिए मोदी जी से कि जिस तरह से मुसलमानों के ऊपर हिंसा है, मुसलमानों को निशाने पे लिया जा रहा है, वह लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं। और आगे बढ़ के उन्होंने यह भी कहा कि भारत को भी यह सोचना चाहिए कि अगर देश में इस तरह की विभाजनकारी शक्तियां रहेंगी तो देश का विकास नहीं हो सकता। आप इससे सहमत हो सकते हैं, असहमत हो सकते हैं, लेकिन जो घरेलू हकीकत है उससे आप कैसे आंख चुरा सकते हैं। निर्मला जी, मैं आपको और आपके जैसे तमाम लोगों को याद दिलाना चाहूंगी कि देखिए क्या होता है, क्यों भारत की छवि ऐसे बनती है। सारी दुनिया ने देखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो नौ साल में भारत के एक भी पत्रकार को या संवाददाता सम्मेलन को एड्रेस नहीं करते, उन्हें मजबूरी में अमेरिका में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को एड्रेस करना पड़ा। एक ही सवाल लिया और यह सवाल आया था वॉल स्ट्रीट जर्नल की जर्नलिस्ट से, सबरीना सिद्दीक से, और इस सवाल में सीधे सीधे पूछा कि मुसलमानों को इस तरह से निशाने पे क्यों लिया जा रहा है। और आप देखिए, ये जो पूरी टाइमलाइन आपको दिखाई दे रही है कि किस तरह से इस महिला पत्रकार के ऊपर पूरी की पूरी ट्रोल आर्मी हावी हो जाती है। और तो और भारतीय जनता पार्टी के आईटी सेल के प्रमुख अमित मालवीय इसे एक टारगेटेड सवाल के तौर पर देखते हैं और इसके बाद क्योंकि सिद्दीक जुड़ा हुआ है, इनके ऊपर जो पूरा हमला होता है वह कितना शर्मनाक है। यह बता रहा है कि मुसलमानों को हम कैसे देखते हैं और अगर किसी के नाम के आगे सिद्दीक, अंसारी कुछ भी लगा है जिससे वो मुसलमान दिखाई देते हैं या समझ आते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता, तमाम आईटी सेल के प्रमुख किस तरह से हमलावर होते हैं। कितनी हैरानी की बात है कि जब विदेश की धरती पर सवाल उठता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सवाल पूछा जाता है, तब पूरा का पूरा सिस्टम उसके खिलाफ दुष्प्रचार करता है। लेकिन देखिए, यह घटना देश की है। देश महाराष्ट्र, नासिक। नासिक में जिस तरह से अफान अब्दुल सजीद अंसारी को पीट पीट कर भीड़ मार देती है, नासिर हुसैन जो उनके साथ थे वे घायल हैं, क्रिटिकल हैं। वजह इस भीड़ को यह सिर्फ अंदेशा होता है कि जो मटन है वह गाय का मटन है, यानी गौमांस ले जा रहे हैं। इसे साबित अभी तक नहीं किया गया, ना उनके पास साबित करने की कोई मशीनरी है, लेकिन जरूरी नहीं है, क्योंकि जिस भीड़ तंत्र को उतारा गया है, तैयार किया गया है, जिस तरह से एक उग्र हिंदू सेना को तैयार किया जा रहा है, वह किसी को भी कभी भी निशाने पर ले सकती है। और ये पहला वाकया नहीं है, इसी इलाके में तकरीबन इसी जगह के आसपास 8 जून को भी ऐसा ही हमला होता है, जिसमें निशाने पे 3 लोग आते हैं और लुकमान अंसारी की लाश 2-3 दिन बाद मिलती है। यानी ये जो भीड़ है, निर्मला सीतारमन जी ध्यान से देखिए, यह भीड़ उसी भगवा गमछे को डालकर हिंसा कर रही है। वही तमाम लोग हैं जो कभी बजरंग दल के हो जाते हैं, कभी गौरक्षक हो जाते हैं, कभी विश्व हिंदू परिषद के लोग हो जाते हैं, जो गाय के नाम पर हिंसा करते हैं। और सिर्फ गाय के नाम पर ही नहीं, अगर आप नक्शे को ध्यान से देखिए तो हम लगातार इस बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि चाहे उत्तराखंड हो, हिमाचल प्रदेश हो, गुजरात हो या फिर महाराष्ट्र, इन तमाम जगहों पर पिछले 6 महीनों से जो खबरें आ रही हैं वह परेशान करने वाली हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश की घटनाएँ हों या उत्तर प्रदेश की घटना हो। और खास तौर से देखिए यह हिमाचल प्रदेश का वीडियो, उत्तराखंड के बाद हिमाचल प्रदेश को भी उसी तरह से उग्र हिंदुत्व की आग में जलाने की साजिश रची जा रही है। हम सब ने देखा कि उत्तराखंड में एक गलत खबर के आधार पर अनगिनत मुसलमानों की, उनके परिवारों की जिंदगी तबाह की गई। और इसी क्रम में मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूंगी यह वीडियो जो गुजरात से आया है, सुरेंद्र नगर से आया है। इससे पहले भी हम इस तरह के वीडियो के बारे में बात कर चुके हैं जो महाराष्ट्र से आते रहे हैं, उत्तर प्रदेश से आते रहे हैं, उत्तर प्रदेश कानपुर से आते रहे हैं।
जहाँ पर खुलेआम हिंदू नौजवानों को हथियारों की ट्रेनिंग दी जाती है। अब आप देखिए कि ये जो सारी खबरें हैं जिन पर बहुत कम चर्चा होती है, मेरा सीधा सीधा सवाल है कि आखिर क्या वजह है कि इतने बड़े पैमाने पर पूरे देश में और खास तौर से हिंदी भाषा भाषी क्षेत्र में हिंदू नौजवानों को इस तरह से उग्र सेना में तब्दील किया जा रहा है। इससे फायदा किसको है और कहां तक यह राजनीतिक फायदा पहुंचेगा भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि इसका सीधा कनेक्शन हमें दिखाई देता है महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में इस तरह की अनगिनत बैठकें होती हैं, अनगिनत रैलियां होती हैं, जिसमें सुदर्शन न्यूज से लेके तमाम लोग पहुंचते हैं, मुसलमानों के खिलाफ नफरती भाषण देते हैं, युवाओं को उकसाते हैं और उसके बाद जिस तरह से जमीन पर हिंसा होती है। सवाल बहुत सीधा सा है कि ये जो हिंसा का दौर है, ये जो हिंसा हो रही है, जिसे ट्रेन किया जा रहा है, ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के तौर पर है, ये संगठित अपराध की तैयारी हो रही है और इसका कनेक्शन, इसका परिणाम क्या होगा, वह जलता हुआ मणिपुर बता रहा है। सवाल बहुत सीधा सा है और यह सवाल निश्चित तौर पर मोदी जी से पूछा जाना चाहिए, क्योंकि जैसे ही वह अंतर्राष्ट्रीय मंच पर पहुंचते हैं, हमने देखा जब उनकी अमेरिका यात्रा चल रही थी तब से लेकर चाहे वो मिस्र की यात्रा हो, वहां यह बताने की कोशिश होती है कि हम सभी धर्मों को समान ढंग से देखते हैं। मोदी जी, यह अंतर्राष्ट्रीय मंच पर नहीं, देश के मंच पर करके दिखाइए, क्योंकि जो नफरती ब्रिगेड है उसमें एक तरफ असम के मुख्यमंत्री हैं जो आप ही के मुख्यमंत्री हैं, और दूसरी तरफ आप ही के तमाम लोग कैबिनेट मंत्री हैं जो मुसलमानों को लगातार निशाने पर लिए हुए हैं। यह ऊपर से लेकर नीचे तक जो हिंसा पहुंच रही है, यह देश को भीषण संघर्ष की ओर ढकेलने पर मजबूर कर रही है। शुक्रिया।